पतां लगों कर लाँ और फटाफट से आंसर निछे कमेंड कर दो क्मेंड कर jijだि मुंस करो किया मिल गया तहें थोड़ अज़र Commissioner लगा चलो मैं बता देता हूँ, यह है SpongeBob B, मिला देने पर बन जाएगा SpongeBob, यह वाला character थे तुम लोगों यादी होगा मैं पर, चलो फिर अभी यह वाला बता दो, यह है Looney Tunes, मिला देने पर बन जाएगा Looney Tunes, चलो अभी फिर यह वाला Cartoon का नाम बता दो, फटा फट से कमेंट करो यह है O, Ghee and Cockroaches, तो मिला देने पर बन जाएगा O, G and the Cockroaches, चलो फिर अभी यह वाला Cartoon भी बता दो यह To, M, Jare, मिला देने पर प्रणाउंस करेगा Tom and Jerry, यार तुम लोगों ने देखा है, अगर नहीं देखा है ना, तो मैं तुम से बात ही नहीं करूँगा, यह काटने मिला फेवरेट है, समझा ना, अब यह फटा फट से यह बना भी बताओ, यह तो यार बहुत अच्छा चलो मैं हिंट देदाओ, यह एक एनीमे है, अब तो तुम लोग फटा फट से कमेंट में पता ही दोगे, तो फटा फट पताओ, यह ड्रागन बॉल जी, ड्रागन बॉल जी यार, आब लोग किता जाधा ड्रागन बॉल जी देखें हैं, चलो अभी यह वाला बता दो, I guess य तुम लोगों के लिए कर दो, मुझे आंसर बतानी की विज़रत नहीं है, तुम लोगों ने आंसर कमेंट करी दिया है, लेकिन फिर भी मैं बता देता हूँ, बैट मैं, बैट मैं, बैट मैं की तो मूवीज मी मेरी one of the favorite movie है, तुम लोगों ने देखी ही नहीं, चलो फिर अ वाला भी बता दो, ये कार्टून तुम लोग आज भी देखते हूँ, तो मुझे आंसर नीचे कमेंट में चाहिए, ये है निंजा हत्तोडी, तो बन जाएगा निंजा हत्तोडी, निंजा हत्तोडी, अपनी घर, कितना देखा है यार, चलो चलो फिर अभी ये वाला भी बत जादो, ये भी हम लोगों ने बच्पन में बहुत बहुत सादा देखा है, इसलिए आंसर मुझे जल्दी से तुम लोग का कमेंट में चाहिए, ये है रोड रनर, तो मिला देने पे बन जाएगा रोड रनर, कार्टून ये वाला भी भी यादे की नहीं, कितना मस दाता था याद, मुझे पुरानी यादे ताजा हो गई मेरी, चलो मैं रोड उसके पहले लास्ट वाला बता दो, ये भी याद मेरा फेवरेट कार्टून था बच्पन में, कितना अच्छा आता था, चली से बताओ मुझे रोहन को एक पागल इंगलिश ठीचर कैद कर लेता है, फिर वो रोहन से कहता है, तुम मेरे एक क्वेशन का आंसर दो, अगर तुमने आंसर दे दिया, तब तो मैं तुम्हें छोड़ दूँगा, और अगर नहीं दे पाए, तो मैं तुम्हें तुम्हारे दोस्त की तरह मार दूँगा, तो इंगलिश ठीचर पूछता है, इन नमबर्स को ध्यान से देखो, और बताओ कि ये नमबर्स इस सिक्वेंस में ही क्यों लिखे गए हैं, दोस्तों, क्या आप बता सकते हैं कि ये नमबर्स इस सिक्वेंस में ही क्यों लिखे हुए हैं, एक बार अच्छे से देखिए और अपना अंसर कमेंट करिए, अगर आप इन नमबर्स को ध्यान से देखोगे, तो इनके स्पेलिंग की जो फर्स लेटर है, वो असेंडिंग ओर्डर में है, E के बाद आता है F, फिर N, फिर S, और फिर T, इसलिए ये इस सेक्वेंस में है, अभी अगली पहेली, इन दोनों पिक्चर्स को ध्यान से देखिए, इनने 5 डिफरेंसे हैं, तो जल्दी से कमेंट करके बताईए कि वो डिफरेंसे क्या क्या है, फर्स डिफरेंस यहाँ पर है, सेकेंड वाला इधर, धर्ड वाला यहाँ पर, फोर्थ यहाँ और फिफ्थ वाला यहाँ पर, आपने कितने बताए थे, अभी अगली पहेली सॉल किजिए, मंडे का दिन था, डिटेक्टिव आकाश अपने ओफिस आते हैं, तो देखते हैं कि टेबल पे एक रिपोर्ट पड़ा है, उस रिपोर्ट में लिखा होता है कि एक दिन पहले एक औरत का मर्डर हो गया है, डिटेक्टिव उस केश की तहकी काद करते हैं, तो उन्हें मर्डर के तीन सस्पेक्ट्स मिलते हैं, रियास, फैजल और मंजू, डिटेक्टिव उनसे पूछते हैं कि तुम लोग मर्डर के वक्त कहां थे, रियास कहता है, मैं तो कॉलेज लेक्चर अटेंड करने गया हुआ था, फैजल कहता है, मैं अपनी बेटी के साथ पार्क में गया हुआ था, और मंजू कहती है, मैं अपने दोस्त के साथ मॉल गई वी थी, शॉपिंग करने के लिए, टिटेक्टे जब उनकी बात सुनते हैं और अच्छे से उन्हें देखते हैं, तो समझ जाते हैं कि खून किस ने किया है, दोस्तों, क्या आप बता सकते हैं कि खून किस ने किया, अपना आंसर कमेंट करिए, खून रियाज ने किया है, क्योंकि उस नोट में लिखा था, कि खून एक दिन पहले हुआ है, यानि संडे को, और संडे को कॉलेज बंद रहता है, तो यह पहली इमेज देखो और फटा-फट सकते हैं, अब दोस्तों बताना कि इसमें एक कॉन सा काटून का नम है, यहने चोटा सा, चोटा भी, या चोटा भीम, यह चोटा भीम है, दोस्तों, मैं बहुत इंटलिजन तून, इसलिए, आटून का नम मुछे नीचे खमेंट में बता दो, यह ति तुम लोग को पता हिए और तुम लोग बहुत बार देखे हो, फटा-फट से बताओ, यह चोटा भीम, तो मिला भने पे बन जाएगा चोटा भीम, तुम लोग देखते हो ना चोटा भीम, तो फटा भट से खमें बाय जो तो